NewsClick में आपका स्वागत है। आज फिर चर्चा करते हैं covid-19 की क्या हालात दुनिया में है और हिंदुस्तान में है। पहले देखिए, एक झलक हम देखते हैं दुनिया में क्या हालत है और इसके लिए चलते हैं हम जो करते हैं अक्सर कि वर्ल्डोमीटर साइट पे, जहाँ पर दुनिया के सब देशों की खबर वहाँ रहती है, नंबर्स रहती है, देखते हैं कि वहाँ पर कल क्या स्थिति था न्यू केसेस की, जिसको हमें ज्यादा गहराई से देखना है, क्योंकि यही बताता है कि इस वक्त इस pandemic की हालत क्या है। तो हम देखेंगे जो कुछ दिनों से आ रहा है कि अभी हम हिंदुस्तान भारतवर्ष तीसरे स्थान पे है और पहला अमेरिका जो लगातार पिछले दो महीने से सबसे आगे चल रहा है, इसके बाद इस वक्त brazil और इसके बाद हमारा नंबर है। हमारा यहाँ पर न्यू इन्फेक्शन जो है brazil से भी आगे बढ़ गया है। पिछले पिछले दिन यहाँ पर हम बाईस हजार, साढ़े बाईस हजार के लगभग न्यू इन्फेक्शन को देखे, जबकि brazil में उसका संख्या थोड़ा कम था। तो इसका मतलब कि हमारी बढ़ने की गति इस वक्त brazil से भी ज्यादा तेज है। हालाँकि एक दिन की आंकड़े से कुछ बहुत ज्यादा हम बात नहीं कर पाएँगे, पर यह तो साफ है कि ये तीन देश दूसरे के हर मुल्क के कंपैरिजन में अलग रफ्तार से चल रहे हैं। इसके बाद जो है russsia की स्थान आता है नई इन्फेक्शंस की, जो कि सिर्फ साढ़े छह हजार के लगभग है। इसके बाद पेरू, spain, चिली, बहुत सारे और देश है, पर सबसे ज्यादा न्यू इन्फेक्शंस हमारे बाद जो है हमारे से काफी नीचे है। इसका मतलब कि हम एक ऐसे जगह पे इस वक्त पहुँच रहे हैं जहाँ दूसरे मुल्क नहीं है। हमारे न्यू इन्फेक्शंस की जो चौथा स्थान पे है वो south africa है, करीब 9000 के है। इसके बाद russsia के स्थान है, पर देखेंगे ये काफी नीचे है। हालाँकि south africa की रफ्तार भी बढ़ने की दिशा में है, तो ऐसा नहीं कि south africa की हालत भी अच्छा है। अफ्रीका में सबसे ज्यादा south africa में लोग इस वक्त बीमार हैं। चलिए इसके बाद देखते हैं हमारे मुल्क में क्या हो रहा है, हमारे देश में क्या हो रहा है। तो हमारे यहाँ पर अभी इस वक्त 7 लाख से ज्यादा लोग बीमार हैं, पर चिंता जो की जो बात है, मैंने जो कहा था कि बाईस हजार से ऊपर पिछले 24 घंटे में बीमार निकले हैं। हमारी टेस्टिंग की रफ्तार थोड़ी सी इंप्रूव की है, पर फिर भी रफ्तार अच्छी नहीं है इसके मुकाबले कि कितने लोग बीमार पड़ रहे हैं। तो ये, ये फिगर्स अभी भी अगर हमें देखना है कि नए बीमारी नए जगहों पे जो आ रहा है ये covid-19 बीमारी, तो उसके लिए हमारी टेस्टिंग कैसे दुरुस्त करना चाहिए, इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे। तो डेथ रेट्स भी काफी हाई है, पर कुछ सुधराव सुध, कुछ चीजें सुधरी है, उसको हम आपको बताना चाहेंगे। जैसे हमने पहले कहा था कि delhi के टेस्ट्स काफी कम हो रहे हैं, delhi के टेस्ट लगातार इसके बाद बढ़ा है और इसीलिए हम देखेंगे कि delhi की फिगर्स पे भी कंट्रोल थोड़ा ज्यादा हुई है कि पिछले हफ्ते की अपेक्षा में आप देखेंगे इस हफ्ता फिगर्स थोड़ी अच्छी हुई है, मतलब कि आंकड़े नए इन्फेक्शंस के कम हो रही है। तो ये हम जो पहले से कहते आए हैं, टेस्ट बढ़ाने से एक भूल धारणा है कि संख्या ज्यादा हो जाएगा तो इसीलिए गड़बड़ी हो जाएगी, इसीलिए छुपाना अच्छा है। साफ है कि छुपाने से उल्टा फल पड़ता है और delhi के अगर फिगर देखें ये साफ हो जाता है। चलिए और देखते हैं दूसरे प्रदेशों की, प्रांतों की क्या हालत है। अभी भी महाराष्ट्र के आंकड़े सबसे आगे है, वो लगातार सबसे ऊपर रहे हैं और अभी भी ऊपर है। हालाँकि ग्राफ थोड़ी सी फ्लैट होने की नजर दिशा में है, पर फिर भी हम और बाद में चर्चा करेंगे महाराष्ट्र में स्थिति क्यों मुंबई में सुधर रही है, कुछ और जगहों पर खराब होते नजर आ रहा है। पर यह है कि वहां पर दो लाख से ज्यादा लोग बीमार हैं और इसके बाद तमिलनाडु एक लाख के ऊपर है, एक लाख चौदह चौदह हजार लगभग, और delhi करीब एक लाख के ऊपर, थोड़ा सा ऊपर है। ये हमारे तीन प्रांत है। गुजरात थोड़ी सी फ्लैट कर्व है, छत्तीस हजार। इसके बाद तेलंगाना जो काफी तेजी से बढ़ रहा है। इस वक्त तेलंगाना के अगर फिगर देखेंगे, एक ग्रीन लाइन है जो देखेंगे काफी तेजी से तेलंगाना का फिगर इसलिए बढ़ रहा है, इन्होंने भी पिछले दिनों टेस्टिंग कम कर कर रहा था, इसीलिए जो ही टेस्टिंग बढ़ा वहां पर हाईकोर्ट की धमकी से बढ़ा। फिर देखा है हमने कि हैदराबाद में टेस्टिंग रोक दिया गया है, इसके बावजूद फिगर्स काफी बढ़ने लगे हैं। इसका मतलब है कि अगर आप फिगर छुपाएँगे उससे खास फायदा नहीं होने वाला है। कुछ दिन के लिए आपका पब्लिक रिलेशन थोड़ी ठीक हो सकती है, इसके बाद साफ हो जाएगा कि यह हकीकत नहीं है। तेलंगाना ये साफ दर्शाता है। पर इसके अलावा UP के फिगर्स भी बहुत तेजी से तो नहीं बढ़ रहा है, पर लगातार इसकी बढ़ोतरी जारी है। kerala में थोड़ी बहुत पिछले दिनों बढ़ोतरी देखने को मिला है, पर दूसरे प्रांतों से काफी नीचे है। और ये इसी वजह से है कि kerala में जो पब्लिक health सिस्टम है इस पे लोगों की शिरकत है। और जो प्रांत हमें अगर देखें, इसकी मैप हिंदुस्तान की देखें तो देखेंगे कि और प्रांत हैं जिसमें चिंता की चिंताजनक स्थिति है। तेलंगाना के बाद Andhra प्रदेश बहुत पीछे नहीं है, कर्नाटका करीब उसी स्थिति में है, और बंगाल की स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं है, तेईस हजार के लगभग है। UP हम जिक्र कर चुके हैं, अट्ठाईस हजार, साढ़े अट्ठाईस हजार है। तो बहुत सारे प्रांत है इस वक्त इस covid-19 जहां पर धीरे धीरे बढ़ रहा है, और यही वजह है कि हमारी टोटल फिगर्स भी काफी बढ़ रही है। पर इस पे थोड़ी सी और हम आपको ले आना चाहेंगे शहरों की तरफ, क्योंकि अभी अगर देखें तो लगता है कि दिल्ली में, महाराष्ट्र में, गुजरात में, तमिलनाडु में बढ़ोतरी हो रही है, पर इन जगहों पे बढ़ोतरी कहाँ हो रही है अगर देखें तो लगता है कि महाराष्ट्र काफी बड़ा स्टेट है, तो दो लाख बारह हजार बहुत बड़ा संख्या नहीं है। पर अगर हम सिर्फ शहरों को देखें, मुंबई जिसमें थाने को हम शामिल करेंगे क्योंकि मुंबई की अंश है, और पुणे, इन दो शहर को अगर मिला दे तो करीब महाराष्ट्र की 75 परसेंट से 80 परसेंट सिर्फ मुंबई और पुणे में ही निकल आता है, और इसमें करीब 70 परसेंट पूरा महाराष्ट्र का जो संख्या है सिर्फ मुंबई और थाने से निकलता है। तो इसका मतलब है कि हमें शहरों की नजर रखनी पड़ेगी, ना कि सिर्फ आप स्टेट्स की बात करें। आइए देखते हैं यही हालत क्या chennai में है। अगर आप देखें chennai का फिगर सत्तर सत्तर हजार है, जबकि तमिलनाडु का संख्या है एक लाख चौदह हजार। इसका मतलब करीब साठ एक साठ पैंसठ परसेंट chennai में है तमिलनाडु का। और इस पे उस और जो दो डिस्ट्रिक्ट है जो कि chennai से लगा हुआ है और एक ग्रेटर chennai की तरह देख सकते हो उसको, चेंगलपट्टू और तिरुवल्लूर, ये दो डिस्ट्रिक्ट्स में भी काफी संख्या में लोग बीमार हैं। इनको अगर जोड़े तो करीब सत्तर प्रतिशत प्रतिशत तमिलनाडु की जो फिगर्स है ये सिर्फ chennai और उसकी आसपास के इलाकों से आता है। यही चीज अगर तेलंगाना का फिगर्स देखें, करीब छब्बीस हजार के लगभग तेलंगाना में इस वक्त बीमार है covid-19 से। और अगर उस पे हैदराबाद देखें तो उसी सिर्फ हैदराबाद शहर में करीब बीस हजार लोग बीमार हैं। इसका मतलब तेलंगाना का करीब पचहत्तर परसेंट से अस्सी परसेंट सिर्फ एक शहर से निकल रहा है। हैदराबाद के अलावा उसके आसपास के इलाका ले लेंगे तो देखेंगे तेलंगाना का संख्या सिर्फ हैदराबाद से ही मोर और लेस अस्सी परसेंट आ रहा है। इसका मतलब यह निकलता है कि इन शहरों पे हम नजर अगर डालेंगे तो हमारा जो कर्व है उसको हम फ्लैट कर सकते, बशर्ते हम इस शहरों पे काबू पे पा लें। तो सवाल ये है कि शहरों पे काबू कैसे पाया जाए, और इसीलिए हमने जो पहले जिक्र किया था, हमारी टेस्ट की संख्या काफी बढ़ानी पड़ेगी और इसके साथ-साथ इसकी माइक्रो मैनेजमेंट जो कह रहे हैं उसको करने की जरूरत है कि लोग लोगों पर ध्यान दें, जो नए केसेस हैं उनको शनाख्त करें, जो हम बार-बार कहते आए हैं, और उसके साथ-साथ उनकी देखभाल करें। और अगर हम ये करेंगे तो उनकी कांटेक्ट ट्रेसिंग कर पाएंगे। वो अगर आके लोगों को बताएंगे कि ठीक है हम बीमार हैं, हमारे सिम्टम्स है, उनको एक भयभीत ना करें कि अगर ये बता दिया तो शायद पूरी हम ऑस्ट्रेसाइज हो जाएंगे समाज से, समाज से एक, एकदम एक कोने में कर दिए जाएंगे। तो उनकी सपोर्ट चाहिए। इसके लिए पूरी तरह से सामाजिक इन्वॉल्वमेंट की जरूरी, जरूरत है। मतलब सभी इस पे शामिल हो, न कि सिर्फ सरकारी तरफ से, सिर्फ पुलिस की डंडेबाजी से इसको हम कंट्रोल करने की कोशिश करें। एक तो ये पहलू है। दूसरी पहलू ये है कि हिंदुस्तान में अभी भी जो संख्या में मौत हो रही है ये काफी ज्यादा है। बहुत शहरों में, जैसे अहमदाबाद में और दूसरे शहरों में भी, जितने लोगों की मौत हो रही है वो दूसरे देशों की इन्फेक्शन टू डेथ रेशियो जो है, ये इतने इन्फेक्टेड है उस पर कितने कितने लोगों का डेथ हो रहा है, फेटलिटी कितना हो रहा है, उस उस पर हिंदुस्तान के आंकड़े थोड़ा खराब है। तो इसीलिए अस्पताल की सुधार, अस्पताल को सुधारने की जरूरत है। अगर अस्पताल को सुधारेंगे तो उसमें दो फायदे होंगे। एक तो है कि अस्पताल के जो health वर्कर्स है, और वो सभी कर्मचारी अस्पताल के हैं, सिर्फ doctors और नर्सेस नहीं, दूसरे लोग भी हैं, तो उसमें से इस वक्त काफी लोग इन्फेक्टेड निकल रहे हैं। covid-19 केसेस अस्पताल के सपोर्ट स्टाफ और नर्सेज और doctors में भारी पैमाने में को देखने को मिल रहा है। करीब 10% जो है वहां के लोग जो काम करते हैं अस्पतालों में, वो covid-19 की बीमार, बीमारी उनको पकड़ रहा है। इसका मतलब वहां पर ये हमें काफी कायदे से उनकी देखभाल करनी पड़ेगी, मतलब पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, उनकी और जो रूल्स रेगुलेशंस काफी स्ट्रिक्ट करनी पड़ेगी और ऐसे वातावरण वहां तैयार करना पड़ेगा ताकि वहां से बीमारी न फैले। तो एक तो है अस्पताल पे बीमारी ट्रीट करने के जगह बीमारी फैलने की जगह न बने, ये हमको देखनी पड़ेगी। और इसके साथ साथ अस्पताल को सुधारनी पड़ेगी, क्योंकि अगर वहां पर पेशेंट्स आएंगे और उनकी तुरंत मौत हो जाएगा या उसको हम देखभाल नहीं कर पाएंगे, हमारी डेथ रेट covid-19 से काफी ज्यादा होगा और वाकई ये इस वक्त ज्यादा हो रहा है। उसमें कुछ खुशखबरी है, उसको मैं बाद में आ रहा हूं। तो उसमें intensive care units, intensive care unit के साथ वेंटिलेटर्स और लेटेस्ट जो हमारी जानकारी इसके बारे में जो है कि उसका तुरंत इंट्यूबेट ना करे पेशेंट को, वेंटिलेटर नली ना डाले, उसको ऑक्सीजन सपोर्ट देते रहे। और उसके साथ साथ जो अभी निकली है ट्रायल्स जो हो रहे हैं, ड्रग ट्रायल जो बहुत जगह पे हो रहे हैं, खासतौर से उसमें इंग्लैंड की काफी बड़ी मात्रा में जो एक ड्रग, ड्रग ट्रायल हुई है, तो उसमें डेक्सामेथासोन जो कि लंग्स की इन्फ्लेमेशन को कम करता है, उसके वजह से काफी लोगों की मौत बचाई गई है। तो इस तरह की चीजें के इस्तेमाल होनी चाहिए। और ब्लड क्लॉटिंग देखा जा रहा है, एक बहुत बड़ा वजह बन रहा है कॉम्प्लिकेशंस की covid-19 से, वहां पर ब्लड थिनर्स की एक बहुत बड़ी अहमियत है। तो ट्रीटमेंट इस वक्त हम बेहतर कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास जानकारी ज्यादा है।
हाइड्रोक्लोरोक्वीन अभी लग तो नहीं रहा है, इस पे कोई फल निकल रहा है। रेमडेसिविर जिसकी हम चर्चा कर चुके हैं, वो स्टेज अर्ली स्टेजेस में, स्टेज वन, स्टेज टू में फ़ायदा होता है। जब पेशेंट सीरियस हो जाता है, ये तो बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाता है, जब उसको वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है, तब रेमडेसिविर से कोई फ़ायदा नहीं होता। स्टेज थ्री, स्टेज फोर में रेमडेसिविर के खास कोई फ़ायदा नज़र नहीं आया। जो ड्रग ट्रायल्स हुई है उसमें सिर्फ़ stage one, early stages, stage two, medium stages पे उसको कुछ फ़ायदा नज़र आता, हॉस्पिटल स्टे कम हो जाता है। पर अगर बीमारी सिर्फ़ रोकने की बात नहीं, अगर आपको डेथ्स को रोकनी है तो आपको जो इंटेंसिव केयर, क्रिटिकल केयर, उसको ठीक कर, दुरुस्त करनी पड़ेगी। और उसको दुरुस्त करने के लिए आपके पास औज़ार होने चाहिए, ट्रेन स्टाफ होना चाहिए। और इस वक्त अस्पताल के स्टाफ अगर बीमार पड़ने लगे वहाँ पे तो ये चीज आप कर नहीं पाएँगे। इस वक्त बैंगलोर की हालत काफी खराब है, जो खबर आ रही है अस्पताल में काफी पेशेंट्स भर भरे हुए हैं इस वक्त। वहाँ पर हॉस्पिटल सिस्टम लगता है कि काफी नाजुक स्थिति में पहुँच रही है। दिल्ली में इस वक्त बेड्स हैं, पर बेड्स उन जगहों पे है जहाँ पर लोग जाना नहीं चाहते, अलग-अलग वजह से। हो सकता है थोड़ी पब्लिसिटी, खराब पब्लिसिटी हुई है उनकी, इसीलिए लोकनायक जयप्रकाश अस्पताल में लोग जाना नहीं चाहते। बड़ा हिंदू राव की कोई अच्छी रेपुटेशन थी नहीं है। खास तौर से दिल्ली एमसीडी की जो हालत है उस पर नर्सेस doctors को तनख्वाह नहीं दे रहे हैं। कस्तूरबा गांधी में हमने रिपोर्ट किया NewsClick के कई बार कि उनकी नर्सेस की तनख्वाह महीनों तक रुका पड़ा हुआ है। इस स्थिति में जहाँ पर नर्सेस को खाने के लिए पैसे नहीं होंगे, रहने के लिए जगह नहीं होगी, तो वहाँ covid-19 के खिलाफ कोई संघर्ष हो नहीं सकता। तो अस्पताल सिस्टम को कैसे जल्दी से दुरुस्त किया जा सकता है, ये हमारा सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस है covid-19 के खिलाफ, और खास तौर से फेटलिटी से रोकने के लिए, फेटलिटी को रोकने के लिए, क्योंकि एक लड़ाई हमारी है बीमार लोग ना पड़े, दूसरी लड़ाई हमारी है कि लोग बीमार पड़े तो उसको दवा दारू सही मिले, और अगर अस्पताल की जरूरत है अस्पताल पहुँच पाएँगे, और अस्पताल पहुँचने पर ट्रीटमेंट सही हो। तो ये चीजें हमें अगर दुरुस्त नहीं कर पाएँगे तो covid-19 का हम सामना नहीं कर पाएँगे। अभी भी केंद्र सरकार हो या अलग-अलग राज्यों की सरकार हो, कुछ राज्यों को छोड़ के, जैसे kerala का हमने जिक्र किया, उड़ीसा लगता है कि बेहतर स्थिति में है, इन कुछ राज्यों को छोड़ के जिस दिशा में हम चल रहे हैं, लगता है कि हम दिशाहीन हो रहे हैं और हमको समझ नहीं आ रहा है कि हम करें क्या। इसीलिए हम एक तरफ तो जंग के बाद चर्चा ज्यादा कर रहे हैं, एक तो है कि हम इकोनॉमी को कैसे ठीक किया जाए उसकी बात कर रहे हैं। हकीकत यह है ना इकोनॉमी तो देश का रक्षा आप कर पाएँगे अगर देश, देश की जनता की health को आप ठीक नहीं कर पाएँगे, उनकी बीमारी नहीं रोक पाएँगे और इस महामारी को रोक नहीं पाएँगे। इसी से हम आज की चर्चा खत्म करते हैं। NewsClick को देखते रहिएगा।